आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और इसमें दी गई प्रत्येक लिस्ट को भी देखें। ये वीडियोस बहुत महत्वपूर्ण हैं और इसमें जो जानकारियाँ हैं वो इस प्रकार की हैं कि जो कि उन जानकारियों को अगर पता हो तो बहुत सारी जो है गलतियाँ जीवन में नहीं होती हैं। इसके बारे में जो आप प्लेलिस्ट है वो देखिएगा, जो DANGERS खतरे और ट्रैप्स वाली जो है प्लेलिस्ट देखिएगा, उसमें बहुत सारी ऐसी जानकारियाँ मिलेंगी जो कि जीवन में हो रही होती हैं और जिनको कि हमको मालूम नहीं होता है या अनजाने में हम कर रहे होते हैं। तो अगर उनसे बच जाया जाए तो बहुत सारे वैसे ही बहुत सारे कष्ट जो है वो दूर हो सकते हैं या आप जीवन में आएंगे ही नहीं। अब उसी में कड़ी में आपको मैं ये कि जो ये वीडियो है इसका जो टाइटल है ये है, ये बता रहा हूँ आपको। इसका टाइटल है VASHIKARAN TANTRA, Karna कराना, Karmon Mein Vikriti, खतरे, DANGERS. अब VASHIKARAN TANTRA ये भी एक बहुत बड़ी एक क्या कहना चाहिए, एक, एक परेशानी कहिए या बीमारी कहिए, ये भी एक बहुत लोगों को परेशान करती है और विशेष रूप से उनको परेशान करती है जो कि इस प्रकार के मानसिकता में पहुंच जाते हैं किसी भी कारण से कि अब उनको लगता है कि अब जीवन में कुछ नहीं हो सकता तो शॉर्टकट कर ले तो कुछ ना कुछ उपलब्धि हो जाए। वो तो वशीकरण करने का प्रयास करने का वो करते हैं, <clears throat> या तो स्वयं करते हैं या किसी को पैसे दे के कराने का प्रयास करते हैं। तो उस, इस बारे में मैं आपको चर्चा करूंगा आगे, क्योंकि ये, ये भी एक तरीके का बहुत बड़ा ट्रैप होता है साधकों को के लिए, और इसमें अगर कोई चला जाए तो उसको क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं, इस सब बारे में मैं आपको जानकारी दूंगा। और उद्देश्य यह है कि जो कि मैं वीडियो सारे साधकों को ध्यान में रखते हुए बना रहा हूँ, विशेष रूप से गृहस्थ साधकों को, कि वो जो, जो भी जीवन में अपने Sadhana इत्यादि कर रहे हैं और जो कि अपने परेशानियों का हल ढूंढने का प्रयास कर रहे हैं, उसमें उनको सफलता मिले और जो कम से कम गलतियाँ ना करें वो, तो वो बातें उनको मालूम होनी चाहिए। और मैंने कई वीडियो में बताया भी है कि जो भी, जो भी कार्य करें उसमें हमेशा ये ध्यान रखें कि इस समय का जो ये कालखंड है वो कौन सा है। इसके बारे में मेरे वीडियोस बने हुए हैं। 227 नंबर का कली बाधा असुर असुर वाली प्लेस बनी हुई है, और 195 नंबर का राक्षसों द्वारा भक्षण, पुण्य स्वभाव का भक्षण करते हैं राक्षस, और 236 नंबर का सहसा विश्वास नहीं करना चाहिए, इससे अनिष्ट का प्रवेश होता है। और 223 नंबर है कि अनिष्ट अशुभ का प्रवेश किन कारणों से होता है, ये बना हुआ है। और बाकी प्लेलिस्ट में आप खतरे वाली प्लेलिस्ट ज़रूर देखिएगा, DANGERS ट्रैप्स, इससे बहुत सारी चीज़ें समझ में वैसे ही आ जाएंगी। तो उसके अलावा एक काला जादू वाली प्लेस देखिएगा, और उसमें आपको प्रेत सिद्धि करने वाले जो होते हैं वो किस प्रकार से वो परेशान होते हैं और फिर वो क्या क्या करें निकलने के लिए, ये मैंने उसमें बताया है। काला जादू करने और कराने वाले दोनों प्रेत बाधाग्रस्त होते हैं, ये मैंने उसमें बताया हुआ है। ये वीडियो आप देखेंगे तो समझ में बात आएगी।
और इसके अलावा दो सौ अठारह, दो सौ अट्ठासी नंबर टू एटी एट, काला जादू टोना दूषित वातावरण भय शक्तिशाली उपाय, एक घंटा ये देखिएगा। और जो सवारी आना, सवारी बुलाना, सवारी देखने जाना, DANGERS, 290 नंबर का वीडियो ये देखिएगा। तो उससे बहुत सारी बात समझ में ये आएगी कि जो अदृश्य संसार का रहस्य, ये भी प्लेस देखिएगा तो ये क्या रहस्य होते हैं, क्योंकि ये अदृश्य शक्तियाँ होती है वो जीवन को प्रभावित कर रही होती है और वो इस प्रकार से प्रभावित कर रही होती हैं कि कोई भी व्यक्ति अगर उसको नहीं भी चाहेगा उसको तो भी वो उसको प्रभावित कर रही है। लेकिन अगर उसको पता चल जाए कि हमको प्रभाव, इस तरीके की शक्ति हमको प्रभावित कर रही हैं और उनसे बचाव का यदि वो थोड़ा सा भी उपाय कर लेता है तो वो अपने जीवन में बहुत सारी गलतियाँ नहीं करेगा वो। क्योंकि आज के समय में जो गलतियाँ हो रही हैं उसमें बहुत सारी यही मैंने बताया कि का जो कली बाधा वाले जो वीडियो देखिएगा तो उस और असुर असुर वाली प्लेस देखिएगा तो समझ में बताएगी कि ये शक्तियाँ जो होती है ये इनका प्रभाव बहुत अधिक है, तो वो गलत दिशा में ही ले जाने का प्रयास करती है, वो गलत दिशा में ले जाने के लिए तरह तरीके के विचार मन में पैदा करती हैं। विचार मन में क्यों आता है किसी के काम में गलत काम करें, और किसी के मन में क्यों आता है वो अच्छा काम करूं, ये सब बातें समझना चाहिए। उसके लिए जो उसके पुण्य होंगे अपने या पाप होंगे उनका प्रभाव रहता है, प्लस अगर पुण्य होंगे तो उसमें बुरी शक्तियों का प्रभाव नहीं पड़ेगा। आसुरी शक्तियों का प्रभाव सबके ऊपर डालने का प्रयास करती हैं, लेकिन जब देख लेती हैं कि व्यक्ति के जो कर्म अच्छे हैं तो उसको प्रभावित नहीं कर पाती है। ये इंपॉर्टेंट बात है। मैंने दो सौ चौरानवे नंबर का वीडियो में, अपराध वाले वीडियो में बताया भी था कि कोई भी व्यक्ति जन्मजात अपराधी नहीं होता है, वो उसको जो है बीज हो सकते हैं उसके अंदर पड़े हुए कि वो पूर्व जन्मों के बुरे कर्मों के, कि वो हो सकता है कि वो अपराधी बने आगे, लेकिन अगर उसको वातावरण नहीं मिलेगा तो अपराधी नहीं बन सकता। और ये दूषित वातावरण इस प्रकार का यहाँ पे अपराधी बनाने के लिए पूरे पूरे अवसर दिए जाते हैं। और ये दुष्ट शक्तियाँ जो होती हैं, आसुरी शक्तियाँ, अदृश्य शक्तियाँ जो होती हैं, ये प्रेरित करती हैं कि गलत काम करो। ये बात मैंने दो सौ चौरानवे नंबर के वीडियो में बताई है और तीन सौ नंबर के वीडियो में बताई है। यही जो दानवी शक्तियाँ होती हैं, आसुरी शक्तियाँ होती हैं, ये अशुभ कर्म की ओर प्रेरित करती हैं और करती हैं, गलत शक्तियाँ होती हैं और मूर्ख बुद्धि होते हैं, तामसिक इंटेलेक्ट होती है, यानी विवेक बुद्धि शून्य होती है, इसलिए इनको मूर्ख समझना चाहिए। और वो इस प्रकार से होते हैं कि वो गलती करेंगे लेकिन उनको समझ में नहीं आएगी, समझाया जाएगा तभी समझ में नहीं आएगी, बहुत ज़्यादा समझा जाएगा तो हो सकता है समझाने वाले को को भी मार दें, ये भी करते हैं। तो ये बातें जब बैकग्राउंड समझ में आ रही है तो ये षटकर्म की चीज़ें होती हैं जिसमें कि ये सारे जो होते हैं, मारण कर दो, मोहन करो, मोहन उच्चाटन, वशीकरण, विद्वेषण, ये सब जो होते हैं, ये जो षटकर्म जो जिनको कहते हैं कि जो तांत्रिक तरीके से लोग करने कराने का प्रयास करते हैं, ये ऐसे कर्म हैं जो कि वर्जित कर्म कहे जाते हैं। शास्त्रों में इनको वर्जित कर्म कहा जाता है और इन कर्मों का अगर कभी भी या इनकी एप्लीकेशन की बात आती भी है तो वो बहुत ही ऐसी स्थितियाँ होती हैं कि जो कि बहुत ही विशेष स्थितियों में होता है और वो भी उसका निर्णय करना भी आसान नहीं होता उन परिस्थितियों का, इसको करना चाहिए कि नहीं। मतलब यह है कि ये बेसिकली सारे के सारे जो हैं ये वर्जित कर्मों की श्रेणी में आते हैं और आम आदमी यदि इसको करता है अपने शॉर्टकट निकालने के लिए और इस तरीके से, तो वो एक तरीके की अपराध की संज्ञा में सारे के सारे आते हैं। हम चूँकि ये वीडियो विषय वशीकरण के ऊपर है, मैं इसलिए बातें जो मैं इस बैकग्राउंड को बताते हुए मैं इसी विषय पे केंद्रित रखूँगा कि ये जो है वशीकरण क्या, क्यों जो है ये इसके इसके मतलब मतलब क्या है और इसके नुकसान क्या हैं, रिजल्ट्स क्या होते हैं, सब बताने का प्रयास करूँगा। 302 नंबर का एक वीडियो मेरा है, उसमें मैंने बताया झाड़ फूक, टोना टोटके, रोग, दरिद्रता का प्रवेश, भाग्य बंधन, प्रेत बाधा। उसमें मैंने बताया जो झाड़ फूक करने की से क्या क्या नुकसान होते हैं और फिर उससे किस प्रकार घर में रोग आते हैं, दरिद्रता आती है और भाग्य बंधन होता है, प्रेत बाधा आती है। और ज़्यादा इन सबों में इन्वॉल्व हो जाया जाए तो क्या होता है कि जकड़न आती है, शरीर में कमज़ोरी आती है, बेचैनी आती है, भय आता है, बिना निराशा आती है, चिंता आती है, अनिद्रा आती है, ये सब बातें होती हैं। वीडियो नंबर 303 में मैंने बताई हुई हैं। वशीकरण में मतलब होगा क्या? कोई क्यों वशीकरण किसी को करना चाहेगा? जब वो सोचेगा कि ये मेरी व्यक्ति जो है ये मेरे वश में हो जाए और मैं इससे जो भी अपना मनचाहा कार्य करा सकूँ उसे, चाहे जो भी उसके पास उसके पास रीजन्स हो अपने, लेकिन वो चाहेगा कि मैं किसी तरह से वशीकरण करके अपना काम करा लूँ। तो उसके लिए कई प्रकार की विधियाँ हो सकती हैं, जैसे कि फ़ोटो सभी लोग करते हैं, कुछ खिला पिला के करते हैं, या कई अन्य प्रकार की बहुत सारी विधियाँ हो सकती हैं। दूसरा एक इसका जो और ख़तरनाक वाला इसका रूट होता है वो होता है कि किसी प्रेत को उसको जो है प्रेरित करके और उसके द्वारा कोई उस प्रेत को जिसका वशीकरण करना होता है उसके पास भेजा जाए और वो प्रेत उसको समझाए, और जो उसके साथ में जो जिसका जिसका वशीकरण करना होगा उसके साथ में जो प्रेत आत्माएं होंगी उनको समझाया बुझाया जाए और उसके द्वारा एक वशीकरण करने का प्रयास किया जाए। वो प्रेत जाते हैं, कई प्रेत जा सकते हैं। वो थोड़ा सा खतरनाक एक्सरसाइज है और जो इस तरीके के कार्य करने वाले लोग होते हैं, जो कि करने वाले लोग होते हैं, वो मैंने बताया वो जादू टोना वाली जो प्लेलिस्ट है उसमें आप देखिएगा ये करने और कराने वाले दोनों के दोनों प्रेत बाधाग्रस्त होते हैं। मन में आना ही कि मैंने बताया कि ये वशीकरण करना है तो अपने आप में लक्षण है कि किसी आसुरी शक्ति का प्रभाव मस्तिष्क के ऊपर आ रहा है। तो मैंने दोनों आपको पार्ट बताया कि ये दोनों विधियों से हो सकता है।
लेकिन ये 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 सोच लेना कि सब लोग को कर लेंगे कि हर एक आदमी ने जिसने भी दुकान खोल रखी हो कि मैं वशीकरण करता हूँ, आओ मेरे पास कुछ घंटों में कर दूँगा, कुछ मिनटों में कर दूँगा, तो ये समझ लीजिए कि सारी बातें कि जो भी हैं, जो भी ये इस तरीके के काम करने वाले लोग हैं वो Karmon Mein Vikriti क्रिएट करते हैं। कैसे करते हैं? वो अपना जो भी उनका अपना जो Karmon Mein Vikriti क्रिएट करते वो कर ही रहे हैं कि वो छेड़छाड़ कर रहे हैं Karmon में। दो अनजान लोग हैं कि एक उनका एक व्यक्ति आया कि मेरे पास, उनके पास आया कि जो वशीकरण कर दो किसी एक, एक किसी व्यक्ति का, तो दोनों व्यक्ति उसके लिए अनजान है और वो बीच में आके वो छेड़छाड़ कर रहा है दोनों के Karmon में, तो उसका उसको सज़ा तो मिलनी है उसको। उसने Karmon Mein Vikriti क्रिएट कर दी, उसको भगवान ने कोई ये वो क्या कहते हैं कि परमिशन तो दी नहीं हुई कि दुनिया में सब जगह छेड़छाड़ करते रहो तुम सबके Karmon में, केवल पैसा कमाने के लिए तुमको यही काम अच्छा है और कोई काम नहीं समझ में आया कि और किसी तरीके से अपने जीवन यापन करने के लिए कोई सोचो। ये इविल कर्मों की Karmon की श्रेणी में माना जाता है। और अगर वो प्रेतों का सहारा ले रहा है तो, तो आप समझ लीजिए कि वो तो बहुत बड़ा इविल Karma हो गया और वो जो वो प्रेत बाधाग्रस्त तो वो होना ही होना है। एक तो ये बात है। वो क्या करेगा कि इससे उसके करने जो करने वाले की मैं अभी बात बता रहा हूँ, उसके सारे पुण्य नष्ट होंगे। और जो होगा अब कराने वाला जो है, जो पैसे देने दे रहा है, वो सोचिए वो कैसा व्यक्ति होगा, बहुत कमज़ोर व्यक्ति होगा वो, उसकी आत्मशक्ति बहुत कमज़ोर होगी, उसकी इतनी कमज़ोर हो चुकी होगी कि उसको अब लग रहा है कि सारे जीवन में से कहना हताशा सी आ रही होगी। अब ये काम तब होता है या तो बहुत लोभ में कोई करे, लालच में करे कि नहीं मैं किसी को अवश्य में ले लूँ और उससे अपना जो भी स्वार्थ सिद्धि करनी हो उसके द्वारा मैं अपने स्वार्थ सिद्धि कर सकूँ, एक लोभ में होगा। और वो सब बातें जो होती हैं, लोभ इतने प्रकार का लोभ आ जाए कि वो, और साथ में उसको ये भी पता है कि उसके पास शक्ति या ताकत कुछ नहीं है, सही तरीके से वो काम नहीं कर सकता, नियम भंग करके काम कर सकता है, ये नियम भंग करना ही हो गया। तो वो जो भी करता है उससे अगर वो उसने मान लिया करने का प्रयास किया तो पहले तो ये इस तरीके के जो दुकान खोल के बैठे हुए लोग हैं, इनमें से आप समझ लें कि सैकड़ों हज़ारों की संख्या में अगर कोई मिला तो उनमें से शायद एक आध दो ही ऐसा होगा जिसका वशीकरण कामयाब हो सकता है। वो भी वशीकरण की जो भी टाइम लिमिट होगी, कितने समय तक के लिए ये एप्लीकेबल रहेगा कि वो वशीकरण जिसके लिए किया जाए वो वश में हो, वो थोड़े समय के लिए होगा, ज़्यादा समय के लिए नहीं होगा, कुछ घंटों के लिए हो सकता है। बहुत ज़्यादा किसी ने अगर प्रेत बाधा इत्यादि किसी के प्रेत इत्यादि भेजे हों <clears throat> तो हो सकता है कि कुछ महीनों काम कर जाएँ वो, फिर उनको भी जो अगर जो गए हैं तो उनको भी <clears throat> काम करने के लिए उनको भी रिचार्जिंग करनी पड़ेगी, उनको भी मतलब कुछ ना कुछ भोग इत्यादि देना पड़ेगा, तो उसमें रेगुलरिटी सी करनी पड़ जाएगी। यानी कि अगर लंबे समय तक करना है तो काफ़ी धन भी खर्च होगा, टाइम भी खर्च होगा और पुण्य भी नष्ट होते चले जाएँगे उस व्यक्ति के जो कर रहे हैं, करा रहा है। जो करने वाले हैं उनकी तो छोड़ दीजिए, वो तो प्रेत बाधाग्रस्त है, उनकी मैं यहाँ पर चर्चा नहीं कर रहा। मैं विशेष रूप से अब उस पॉइंट पे बात कर रहा हूँ कि जो करा रहे हैं, जिनके मन में सब बातें आ रही हैं कि मैं वशीकरण करा लूँ, तो पुण्यों का नाश उनका निश्चित है। ईविल कर्मों को जनरेट करेंगे। एक तो पुण्य नाश होंगे, दूसरा है वो उनको अपराध जो भी कर रहे हैं उसका दंड भी उनको मिलने के भागी बनेंगे वो। दूसरों के <clears throat> एक सबसे बड़ा उसमें और नुकसान क्या होगा, जिसके बारे में उनको अभी समझ में आ जाए तो हो सकता है कि रुकें। जो व्यक्ति किसी का, जिस व्यक्ति का वो वशीकरण करना चाहता है और उसमें वशीकरण करने में यदि कामयाब हो गया, ये कंडीशन है, यदि हो गया तो, और नहीं भी हुआ अगर उसने करने का प्रयास किया, इन दोनों कंडीशंस में वो जो वशीकरण कराने वाला है, वो वशीकरण जिसका होने वाला है उसके सारे के सारे जितने भी पाप हैं वो अपने अपने जो है अपने पास खींच लेगा और उसके एवज में अपने पुण्य उस जो जिसका वशीकरण वो करना चाहता है उसको दे देगा। ये कितनी इंपॉर्टेंट बात है ये। यानी ये हुआ कि जो वशीकरण कराने वाला है वो जिसका वो वशीकरण करने चाहता है उसके उसके दूषित कर्मों को और उसके पापों को स्वयं भोगेगा अपने जीवन में। अब मान लीजिए जिसका वो वशीकरण करना चाहता हो, किसी भी उद्देश्य से करना चाहता हो, लेकिन वो मान लीजिए कोई बीमार है, वो जो भी जो भी उसके पास बीमारी होगी वो या जो भी परेशानी होगी वो वशीकरण करने वाला जो है वो भोगेगा। कब कब तक भोगेगा इस बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि वो किस ग्रेविटी का वो अपराध कर रहा है, कितना बड़ा अपराध कर रहा है, उसके ऊपर निर्भर करेगा वो। ये तो देखो माँ का निर्णय होगा कि वो क्या दंड दे उसको, लेकिन वो उसके सारे बीमारी कष्ट, यदि मान लीजिए उसके पास में जिसका वशीकरण करना चाहता है उसके जीवन में एक्सीडेंट होने की संभावना है, तो वशीकरण जो करने जो कर कर रहा है, करा, जो करा रहा है वो एक्सीडेंट उसके भी जीवन में हो सकता है। ये भी है। और भी एक्सट्रीम केस में चले जाएंगे कि वो जो जिसका वशीकरण करने जा रहा है और वो उसका वशीकरण करने में कामयाब हो गया या बहुत ज़्यादा एफर्ट कर दिए, प्रेतात्माएं भेज दी, पूरी ताकत लगा दी, तो समझ लीजिए कि अगर उसके जिसका वशीकरण कराया जा, जा, जा रहा है उसके जीवन में यदि मृत्यु का योग होगा, अकाल मृत्यु का, तो वशीकरण जो करने वाला होगा उसके पास ये अकाल मृत्यु योग आ जाएगा, यानी उसके अकाल मृत्यु के योग बन जाएंगे। वो जिसके लिए गड्ढा खोदोगे वो अपने लिए गड्ढा खोदता जाएगा, सीधी सी बात है। जैसा करोगे वैसा भरोगे। क्यों छेड़छाड़ कर रहे हो? अभी मैं आपको उपाय भी बताऊंगा इसके कि क्या करना चाहिए ऐसी स्थिति में। तो एक तो एक समझ रहे हैं कि ये तो इनके द्वारा कर्मों में बहुत बड़ी वाली एक विकृति आती है, डिस्टॉर्शंस होते हैं कर्मों में। अब ऐसे में फिर कोई कहे कि नहीं मेरे ग्रह खराब हो गए, नक्षत्र खराब हो गए, जन्मपत्री क्या करेगी? वो तो आपको पास्ट की जितनी जो आपके सामने पड़ी हुई है दिखा रही है कि ये होना चाहिए, लेकिन किसी व्यक्ति ने अपनी अच्छी खासी वाली जन्मपत्री भी हो, अच्छा भाग्य भी हो, उसने छेड़छाड़ कर दिया और इस तरीके से वशीकरण वाले प्रयोगों में चला गया, वो अपने भाग्य को नष्ट कर लेगा, यानी दुर्भाग्य उसके जीवन में आ जाएगा।
मोटा मोटा एक लाइन में अगर बोला जाए तो जो वशीकरण कराने वाले लोग होते हैं, वो जिसका वशीकरण करते हैं या कराने का प्रयास करते हैं, उसके दुर्भाग्य को अपने जीवन में ले आते हैं। एक लाइन में यह कहा जाए तो ऐसा ही है। रिजल्ट्स क्या होंगे? रिजल्ट्स इसके बहुत भयानक होंगे। लक्षण क्या होंगे? जो आप कुछ देखना चाहें तो अगर 303 नंबर का वीडियो देखिएगा आप, और जकड़न आएगी बॉडी में, कमज़ोरी आएगी, बेचैनी आएगी, भय आएगा, निराशा आएगी, व्याधियाँ आएंगी, चिंता आएगी, अनिद्रा आएगी, ये सभी लक्षण आ सकते हैं। जितना अगर उसके पास पुण्य बचे नहीं है और पुण्य का भंडार ज़्यादा नहीं है तो एकदम से ये सारी चीज़ें तुरंत आ जाएंगी, और नहीं तो थोड़े टाइम बाद आ जाएंगी। व्यवहार में उसके परिवर्तन आ जाएगा। ये मैं जो करा रहा है वशीकरण उसके उन लोगों के बारे में बता रहा हूँ, उसके बिहेवियर में परिवर्तन आएगा। पहले वो मान लीजिए थोड़ा बहुत ठीक ठाक सोचता भी होगा, वो उसको सोचने में गिरावट आ जाएगी। आसुरी शक्तियों का उसके ऊपर आक्रमण होने लग जाएगा। देवी देवता जो है उसको सारे पाश बंधन में डाल देंगे, यानी साधनाएं पूजन कुछ भी करता रहे, कहीं तीर्थ करे, कुछ जो जो कुछ करना चाहे, जो कर्मकांड करना चाहे कर ले, कोई भी उसके ऊपर फल उसको नहीं मिलने वाला। इसके लिए आप पाश बंधन वाली जो मेरे मैंने अथर्ववेद संहिता से कुछ वीडियोस बनाए हुए हैं, उनमें आप देखिएगा, प्लेस में मिलेंगे आपको। तो किस प्रकार से देवी देवता जब पाश बंधन में डाल देते हैं, साधना में सफलता मिलेगी, गलत दिशा में वो निश्चित रूप से जाएगा, आज नहीं तो कल वो गलत दिशा उसी समय से पकड़ ली उसने, समझ लीजिए। अब दिशा गलत हो गई तो वो फिर उसको मंजिल जीवन में क्या मिलेगी, रॉन्ग पे रॉन्ग डिसीजन होते जाएंगे, फिर ये उसी एक दुष्चक्र में फंस जाएगा वो, कि कहाँ पे जाना चाहिए और कहाँ पहुँच गया वो। जीवन में सफलता अभी नहीं मिल रही होगी तो आने वाले समय में निश्चित रूप में मिलेगी। उसने अपना पूरा निर्धारित कर लिया कि अब जीवन में सफल होना ही होना है। बाकी तो मैंने बताया भी है कई वीडियोज़ है मेरे कि जी गलत काम करने से जीवन असफल हो जाता है। आप प्लेलिस्ट में देखेंगे मृत्यु, नरक, श्राद्ध, पितृदोष वाली, कि इस तरीके के व्यक्ति जो होते हैं अपने लिए तो जीवन में गड्ढे खोद के जाते ही, अपने वंशजों के लिए भी जाते हैं। ये बात मैंने उसमें बताई हुई है। तो और ज़्यादा इसमें थोड़ा सा ज़्यादा उसके ज़्यादा उसमें इन्वॉल्व हो गया, क्योंकि ये तो जैसे वो कहना चाहिए नशा मान ली उसको हो गया कि नहीं एक चलो एक वशीकरण क्रिया दूसरे कर लूँ, ऐसे लोग कमज़ोर होते चले जाएंगे अपने अंदर में, उनको विश्वास ही नहीं है अपनी शक्तियों पे, अपने काम पे कि वो कुछ काम बना सकते हैं। तो वो धीमे धीमे जब गलत दिशा में जाएंगे तो अपराध की तरफ भी जा सकते हैं। ये वीडियो नंबर दो सौ चौरानवे नंबर आप वीडियो आप देखिएगा। तो इसमें मैंने एक बात क्या निकली, इसमें बात ये निकली कि जो भी कहीं से भी अगर ये मन में बात आ रही है कि जो है हम इसको वशीकरण करें, तो उसी समय अपने आप को चौकन्ना हो जाना चाहिए कि हमारे पर अब जो है कोई आसुरी शक्ति का किसी का प्रभाव हो रहा है। ये मैं साधकों के लिए जो कि वीडियो बना रहा हूँ, इसलिए मैं एक बहुत कौशन की बात बता रहा हूँ। ये मन में आते ही आए ही क्यों इस मन में विचार ये कि किसी का वशीकरण कर दिया जाए।
आगे तो बढ़ने की बहुत दूर की बात होगी। उसी समय विचार जो आ रहा है तो उसको अपना उपाय करना चाहिए। उपाय के लिए मैंने बहुत सारे जो वीडियोस बताए हुए हैं इसके पहले में भी, और वो ये कि जो एक तो तीन सौ पंद्रह नंबर का वीडियो देखिएगा, और ये एक इम्पोर्टेंट वीडियो है। इसमें जो है मैंने पिशाचों, राक्षसों का विखंडन, कपट, हिंसा का अंत, अथर्ववेद संहिता, इसमें मैंने बहुत सारी चर्चा करी हुई है। इसमें कारण उपाय दोनों बताए हुए हैं। फिर भी जो है कम से कम कुछ जो है उपाय निश्चित रूप से तुरंत कर लेने चाहिए। अथर्ववेद संहिता से या ये अथर्वशीर्ष के जितने पाठ हैं उनमें से गणपति अथर्वशीर्ष, नारायण अथर्वशीर्ष और सूर्य अथर्वशीर्ष के पाठ करते रहना चाहिए। ज़्यादा अगर समस्या लग रही हो तो शिव अथर्वशीर्ष के पाठ भी करते रहना चाहिए। और ये तीन वाले शुरू में तो डेली करने चाहिए और शिव अथर्वशीर्ष के जो है वीकली कर, करने चाहिए। और ये वीडियो नंबर है दो सौ तैंतालीस गणपति अथर्वशीर्ष और दो सौ चौवालीस नारायण अथर्वशीर्ष और दो सौ सैंतालीस सूर्य अथर्वशीर्ष और दो सौ छिहत्तर नंबर जो है ये शिव अथर्वशीर्ष। इतने तो करना ही चाहिए, बेसिक है ये। वैदिक सुरक्षा सूक्त करना चाहिए अठहत्तर नंबर का। कौन से मंत्र सुने, एक सौ छप्पन नंबर वाला ये देखिएगा, आसुरी शक्तियों से बचाव, ये एक इम्पोर्टेंट वीडियो है। और धूमावती साधना के जो भी दो सौ बानवे नंबर का वीडियो देखिएगा और इंद्र वैदिक सूक्त दो सौ इक्यासी नंबर, इतने तो करने से जो भी मन में अगर आ रहा होगा तो हट जाएगा। एक तो बात ही हुई। दूसरा, जो हम सोचते हैं कि हमारे काम बने हमारे, ये हमारे मन में हो जाए तभी कोई आ रहा है कि ये वशीकरण हो जाए तो मेरा ऐसा काम हो जाए वैसा काम हो जाए, तो हो सकता है कि नेचर वो परमिट कर नहीं करती हो कि ये काम उसका अगर होगा तो हो सकता है किसी परेशानी में चला जाए। तो उसको उसको कैसे निर्धारित किया जाए कि हमको इस हमारा काम भी हो या नहीं हो, हमको कैसे पता चले हमारा ये रास्ता हमारा सही क्या है। तो उसके लिए 125 नंबर का माँ तारा की साधना वाला वीडियो देखिएगा, उसको साधना करने का एक प्रयास करना चाहिए। और दो सौ बानवे नंबर का जो मैंने बताया ये धूमावती साधना, इसको एक प्रयास करना चाहिए। तो उन मन में एक जो कहते हैं जो भी एक बादल से आ रहे होंगे, ये समझ में नहीं आ रहा होगा कि क्या करना चाहिए, तो वो बात समझ में आने लगेगी। यदि इस साधना में करने के बाद एक माता से प्रार्थना करनी चाहिए कि जो भी मैं चाहता हूँ कि जो व्यक्ति है मेरे अनुकूल है, जिसके लिए मैं वशीकरण की बात मन में आ रही है, ये सही है या नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे मार्ग दिखाइए, अगर ये सही है तो मेरे को इस व्यक्ति को मेरे लिए अनुकूल बना दीजिए, और नहीं है तो आप हटा दीजिए, जो भी है, जो मेरा दूसरा मार्ग मुझे बता दीजिए कि मुझे कहाँ जाना है। तो ये सेंसिबल रास्ता है। इसमें होगा क्या कि वो जो अगर वो कुछ उसमें विकृतियाँ आ रही होंगी किसी तरीके से, जो, जो व्यक्ति होगा जो कि हमारे अनुकूल बनना जो हमारे लिए ज़रूरी है, और हम वो भगवान सोचते हैं या देव माँ सोचती हैं कि वो भी ठीक है, आवश्यक है, कोई दिक्कत नहीं है, तो वो अनुकूल उसको बना देंगी, जो भी उसके पास दुष्प्रभाव होंगे वो हटा देंगी। अब वो व्यक्ति ठीक से ठीक हो जाएगा, अनुकूल हो जाएगा। लेकिन अगर मान लीजिए कि उसके लिए जो है वो वो ठीक नहीं है मार्ग तो वो उस व्यक्ति से दूर भी कर देंगी। दूर करने के बाद उस, उसका कोई सब्सटीट्यूट बनाएगी, नया मार्ग बना देंगी। कोई आवश्यक नहीं है किसी व्यक्ति को क्यों हम वशीकरण करने का प्रयास करें। मैंने बताया कि अगर short term short short term gain के लिए अपने जो है पुण्यों का नाश करना है तो फिर अपने आप को दुर्भाग्य लाना है जीवन में तो ये ठीक है, कर लो, उसके बाद फिर मरो। एक तो वाली बात है। दूसरा ये जो मैंने बताया कि 125 नंबर वाला माँ तारा वाला देखेगा तो उसमें जो भी मन में बातें आ रही होंगी कि, कि मेरे को इसको वशीकरण करना है, नहीं करना है, क्या करना है, मुझे कौन सा मार्ग बनेगा, ये साधना करने के बाद उनके ऊपर छोड़ देना चाहिए और उनकी प्रार्थना करनी चाहिए। और उसके बाद जैसा होगा उसको अपने आप को मानना चलना चाहिए। जो भी एक नेचर ने या देव माँ ने हमारे लिए एक मार्ग बनाया उसको हमको सहन करना चाहिए। ये एक सेंसिबल रास्ता है साधकों के लिए, मैं एक बात बता रहा हूँ। और ये वीडियो बेसिकली साधकों के लिए है, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। इसमें जो भी मैंने जानकारियाँ दी उनको देने में एक बार और सुन के जो है नोट करने का प्रयास करिएगा कि अगर इस तरीके के विचार मन में आ रहे हैं तो कैसे उनसे बचा जाए। तो आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को जानकारियाँ अच्छी लगी होंगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।